नमस्कार, प्रणाम, दुआ सलाम। मैं हूं डॉक्टर लोकेश, स्वागत करता हूं आप सभी का wifistudy UGC NET Hindi channel पर। प्यारे साथियों, DSSSB PGT 2021 की ये हमारी लगभग चौथी क्लास है, मतलब चौथी क्लास है। आप सभी का स्वागत है। इसमें हम DSSSB PGT के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। ये जो क्लास है प्यारे साथियों, ये ugc net के साथ साथ UB, UP PGT, DSSB, KVS, NVS, ऐसे तमाम जो टीचर्स की एग्जाम होती हैं उन सभी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और लाभकारी साबित होने वाली है। जी हाँ, जी हाँ साथियों, ये सभी क्लास उनके लिए लाभकारी होने है, साबित होने वाली है। तो आप इस क्लास को लगातार लास्ट तक देखते रहिए। ये क्लास आज छोटी होगी, वैसे एक्चुअली क्या थी, हमारी की ऑफिशियल मीटिंग थी अनअकैडमी की, तो इसके चक्कर में थोड़ी सी क्लास हमारी डिले हो गई है। तो अभी आप धीरे धीरे जुड़ जाओगे, मुझे पता है। ये क्लास धीरे धीरे हमारी डिले हो गई क्योंकि इस समय आज ऑफिशियल मीटिंग थी हमारी, तो इसके चक्कर में हम थोड़ा सा चलिए शुरुआत कर देते हैं। प्यारे साथियों, अनअकैडमी अगर आपने प्लस क्लास ज्वाइन नहीं की है तो जरूर से ज्वाइन कर लेना। मुझे लगता है अभी नहीं तो कभी नहीं वाला कॉन्सेप्ट होने वाला है, क्योंकि 15 जुलाई 2021 से आपका फीस बढ़ रही है और 6 महीना और 12 महीने की अगर प्लस क्लास ज्वाइन करते हैं तो आपको 2 महीने का एक्स्ट्रा बेनिफिट देखने को मिलेगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इस टेलीग्राम चैनल को जाकर ज्वाइन कर लीजिए एंड फॉलो कर लीजिए, आपको सभी क्लासेज यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। प्यारे साथियों, मैं अपने बारे में बता दूं कि भाई साहब मेरा नाम डॉक्टर लोकेश है। मैंने नेट jrf की एग्जाम को कई बार क्वालिफाइड किया है, एसआरएफ किया है मैंने, टीजीटी पीजीटी और शिक्षक हूं मैं। अब हर तरीके से आपकी मदद करने की कोशिश करता हूं। प्यारे साथियों, ये दो स्पेशल क्लास चल रही है अभी, hindi sahitya के लिए 3 बजे से और पेपर 1 के लिए 10 बजे से क्लास चल रही है। आप सभी इन क्लासेज में शामिल हुआ करो। नेट डॉक्टर लोकेश के नाम से मेरी प्रोफाइल है, जाकर इसको फॉलो करो और यहाँ पर आपको डिटेल कोर्स ऑन मैथमेटिक्स का मिल जाएगा 11:30 बजे, यानी कि मेरी प्लस क्लासेज चल रही हैं धुआंधार तरीके से। यहाँ पर हिंदी भाषा विज्ञान और व्याकरण चल रहा है प्लस क्लास में ग्यारह बजकर तीस मिनट से, ठीक है। तो आप इस क्लास का हिस्सा जरूर से बनना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे फॉलो करके वहां पर प्लस क्लास ज्वाइन कर लीजिए। प्लस क्लास ज्वाइन करोगे तो उसका सीधा फायदा आपको क्या देखने को मिलेगा? सीधा फायदा यह है प्यारे साथियों कि आपको वहां पर डायरेक्ट कॉल पर, मैं एक नया फीचर आया अनअकैडमी पर, अभी नया फीचर आया है कि जो भी स्टूडेंट प्लस में आता है वो डायरेक्ट टीचर से ऐप के अंदर ही फीचर है, ऐप के अंदर जैसे ही कॉल के बटन पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिक क्लास के अंदर आपका एक कॉल मिल जाएगा टीचर को, आप उससे डायरेक्ट वहां पर बात कर सकते हो।
जी हाँ साथियों, डायरेक्ट वहां पर बात कर सकते हो टीचर के साथ और सभी बच्चे भी आपकी आवाज को सुनते रहेंगे। ऐसा लगेगा कि यार आ, क्लास चल रही है और आपने किसी ने सवाल पूछा है, बड़ा मजेदार, मतलब मजा आ गया यार ये फीचर देखकर। तो नया आया है तो इस ये फीचर प्लस में मिलेगा आपको देखने को, ठीक है। Complete batch course on Hindi communication की आपको यहाँ पर क्लास देखने को मिल जाएगी, जो पूजा मैडम पढ़ा रही है आठ बजे से शाम को। तो हमारे यहाँ पर पेपर वन और पेपर टू का संपूर्ण क्लासेज चल रही है। मैंने बहुत सारे बैचेज पढ़ा रखे हैं, इन बैचेज का भी हिस्सा बन सकते हो। तो पेपर वन प्लस पेपर टू की संपूर्ण तैयारी के लिए आप हमारी प्लस क्लासेज को ज्वाइन कर लीजिए, आपको यहाँ पर प्लस क्लासेज हमारे देखने को मिल जाएंगे। ओके, लोकेश इलेवन रेफरल कोड का प्रयोग आप जरूर से करना। ये साथियों ऐप और ये साथियों गोल सेलेक्ट करो, तदुपरांत आपको ये इंटरफेस दिखेगा। भाई साहब ज्यादा फीस नहीं है, आप अपने मत अनुसार छह महीने बारह महीने का कोई एक प्लान चुन लो और लोकेश इलेवन कोड लगा दे, काम बन जाएगा। रिडीम कर लेना, डेबिट कार्ड, ईएमआई, यूपीआई से काम आपका बन जाएगा। प्यारे साथियों, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की खास बात क्या है कि आपको यहाँ पर पर्सनल कोच देखने को मिलेगा, तो ये भी आप काम कर सकते हो, ठीक है। एवरी वेडनेसडे को हमारा बैच स्टार्ट होता है और नया आप उनका हिस्सा बन सकते हो। नए नए बैचेज हैं, आप देख पा रहे हो इस समय, इन सब का हिस्सा आप बन सकते हो, ठीक है। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अब हम फटाफट से कुछ सवाल हमारे बचे हुए थे पिछले क्वेश्चन पेपर के, तो अब हम उनको सॉर्ट आउट एक बार कर लेते हैं। चलिए साथियों आ जाइए। कैसे हो सबके सब भाई, क्या हाल चाल चल रहे हैं सबके, क्या हाल चाल चल रहे हैं सबके? थोड़ा और जूम कर दूं आपको थोड़ी आसानी हो जाएगी। और जूम कर दूं, ये लो, पर ज्यादा जूम भी ठीक नहीं। आ, आ हाँ, ये ज्यादा जूम ठीक नहीं, ये सही है। ओके चलिए, कबीरदास जी ने अपनी रचना, इधर देखिए साथियों, कबीरदास जी ने अपनी रचना में राम के जिस रूप का वर्णन किया वह कौन सा है? राम के जिस रूप का वर्णन किया साथियों वह रूप कौन सा है? हाँ, ये साथियों निर्गुण और निराकार। क्या साथियों? कबीरदास ने निर्गुण और निराकार राम की क्या की थी? राम का वर्णन किया था, निर्गुण और निराकार। ठीक है, आ जाइए। काव मत के सिद्धांत के ऊपर उठकर सौंदर्य का उद्घाटन करना ही आलोचक का प्रधान कार्य है। यह मत किसका है साथियों? यह मत है नंद दुलारे वाजपेयी का। किसका है? नंद दुलारे वाजपेयी का मत है।
पुष्प की अभिलाषा किसकी कविता है साथियों? यह है माखनलाल चतुर्वेदी की। पुष्प की अभिलाषा माखनलाल चतुर्वेदी की कविता है। किसकी साथियों? माखनलाल चतुर्वेदी की कविता है। आ, नवगीत के प्रवर्तक का श्रेय किसे दिया जाता है? राजेंद्र प्रसाद सिंह को नवगीत का प्रवर्तक का श्रेय दिया जाता है। ये हम डीएसएसबी का क्वेश्चन पेपर सॉर्ट आउट करें जल्दी जल्दी। प्रगतिशील साहित्य की समस्याएं निबंध लेखन के लेखक कौन है? नवगीत के प्रवर्तक का श्रेय किसे? ठीक है, आवाज ठीक आ रही है। प्रगतिशील साहित्य की समस्या निबंध लेखन के लेखक कौन है साथियों? यह है रामविलास शर्मा। कौन है साथियों? रामविलास शर्मा। इनमें से कौन सा जनसंचार का मुद्रित माध्यम नहीं है? इनमें से कौन सा जनसंचार का मुद्रित माध्यम नहीं है? और वो है साथियों दूरदर्शन। क्या है? दूरदर्शन। इनमें से कौन सा जनसंचार का मुद्रित माध्यम नहीं है? और वो है साथियों दूरदर्शन। भाषा विज्ञान के लाभ से संबंधित निम्न विकल्पों में कौन सा विकल्प गलत है? भाषा विज्ञान अध्ययन के लाभ से संबंधित निम्न विकल्पों में कौन सा विकल्प गलत है साथियों? वह विदेशी भाषाओं को अनदेखा करने में सहायता, विदेशी भाषाओं को अनदेखा करने में सहायता, ये गलत है। जबकि और सुनो, अपनी चिर परिचित भाषा के विषय में जिज्ञासा की तृप्ति और संख्याओं का निर्मूलन ये भाषा अध्ययन के महत्वपूर्ण लाभ हैं। ऐतिहासिक और प्रागैतिहासिक संस्कृति का परिचय और विश्व के लिए एक भाषा का विकास, ये सभी भाषा विज्ञान के अध्ययन में बहुत ज्यादा जरूरी और आवश्यक चीजों में से एक है। सारे दरबार में हाजिर लगाओ, कौन कौन आ गए हैं चेले हैं? जितने भी चेले आ गए हैं दरबार में हाजिर लगा दो फटाफट से। पूर्व मध्यकाल का दूसरा नाम क्या है प्यारे साथियों? पूर्व मध्यकाल का दूसरा नाम है भक्ति काल। कौन है? पूर्व मध्यकाल का दूसरा नाम है साथियों भक्ति काल। आ, एक पंक्ति है कि मैया कभे बढ़ेगी चोटी, कितनी बार मोई दूध पियत भई, यह अवधि है छोटी। मतलब ये कृष्ण भगवान कहते हैं कि मैया मेरी चोटी कब बढ़ेगी, मुझे कितने बरस हो गए दूध पीते हुए, ये आज भी है छोटी। इस बात को कौन कहते हैं? सूरदास। कौन कहते हैं साथ इस बात को? सूरदास कहते हैं। किसमें? भ्रमर गीत में। जय बिनु देह बिनु, जय बिनु देह नदी बिनु कारी, और तैसी अनाथ पुरुष बिन नारी। इस बात को तुलसीदास कहते हैं रामचरितमानस में पति पत्नी के संबंध के ऊपर।
महादेवी वर्मा की कविता अग्नि रेखा में किसे प्रतीक मानकर रचनाएं लिखी गई? साथियों वो है दीपक। क्या साथियों? दीपक को प्रतीक मानकर रचनाएं लिखी गई। तुलसी कृत रामचरितमानस के खंडों का सही क्रम बतलाइए। तुलसी कृत रामचरितमानस के खंडों का सही क्रम बतलाइए, और वो है साथियों बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड और किष्किंधा कांड। चांद का मुंह टेढ़ा कब प्रकाशित हुआ? 1964 में। 1964 में चांद का मुंह टेढ़ा प्रकाशित हुआ था। उन्नीस सौ इक्यानवे में गिरजा कुमार माथुर को अपनी किस कविता संग्रह के लिए हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? यह साथियों मैं वक्त के समान हूं, मैं वक्त के सामने। क्या साथियों? मैं वक्त के सामने को उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। भवानी प्रसाद मिश्र की कविता सतपुड़ा के जंगल में किसका वर्णन करती है? ये सतपुड़ा के जंगल में सुंदरता नहीं, एक अछूत प्रकृति की सुंदर दुनिया का वर्णन करती है। निशा निमंत्रण नामक संकलन हरिवंश राय बच्चन ने किसकी परिस्थिति में लिखा था? सातवें नितांत एकांकीपन में इन्होंने ये बात लिखी थी, निशा निमंत्रण। पंत की निम्न काव्य रचनाओं को सही क्रम में लगाइए, उसे कहते हैं साथियों पल्लव, गुंजन, युगांत और ग्राम्य। पल्लव, गुंजन, युगांत और ग्राम्य। निम्न में से कौन सी एक रचना हरिवंश राय बच्चन की नहीं है? पलास वन है साथियों, जो हरिवंश राय बच्चन की नहीं है। कौन सी रचना नहीं है बच्चन जी की? पलास वन बच्चन जी की रचना नहीं है। ये फिर पैराग्राफ आ गया है, समानार्थी शब्द नहीं है, घमंड, अकयास। ये हम जो कर रहे हैं साथियों, दिल्ली डीएसएसबी में आए हुए पेपर को हम सॉल्व कर रहे हैं, जो लगभग हमारा समाप्त हो गया है। ये सारे क्वेश्चन हैं ये उससे संबंधित। हाँ ये आ गया, ये क्वेश्चन थोड़े अच्छे हैं, ये उच्च शिक्षा संबंधित क्वेश्चन है। हाँ ये आ गया।
लेक्चर कम डेमोस्ट्रेशन मेडन को चौक और टॉक विधि के रूप में जाना जाता है। कौन सा लेक्चर कम डेमोस्ट्रेशन मेथड है उसको क्या कहा जाता है? चौक और टॉक विधि के नाम से उसको जाना जाता है। ugc का पूर्ण प्रपत्र क्या है, यानी यूनिवर्सिटी का फुल फॉर्म क्या है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। जिस ugc की आप तैयारी करते हो उसका पूरा नाम है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। शिक्षा का शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति उन्नीस सौ छियासी ने निरंतर और व्यापक मूल्यांकन और माध्यमिक चरण में छमाही प्रणाली की शुरुआत पर जोर दिया। शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति उन्नीस सौ छियासी ने निरंतर और व्यापक मूल्यांकन और माध्यमिक चरण से छमाही प्रणाली की शुरुआत पर जोर दिया। साथियों, किस आयोग ने वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा और आंतरिक आकलन के उपयोग पर बल दिया साथियों? और वह मुदलियर आयोग। क्या साथियों, हायर एजुकेशन क्वेश्चन है ये। वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा और आंतरिक आकलन पर जोर दिया वो साथियों मुदलियर कमीशन है। क्या है? मुदालियर कमीशन जिसे आप कहते हो वो है साथियों ये। इन्होंने इस चीज पर जोर दिया। तो मुझे लगता है हमारा पेपर अब हो गया समाप्त। आज की क्लास दस बीस मिनट की हुई है, कोई बात नहीं। तो ये तो थोड़ा सा पेपर बचा था, ये मैंने आप लोगों के लिए सॉर्ट आउट करवा दिया है, कोई समस्या नहीं है। आप तो बस क्या करना है, आपको फटाफट से प्लस क्लास ज्वाइन कर लेनी है, ज्यादा फीस नहीं है, फीस बस बढ़ रही है, बस आज ही लास्ट डेट है फीस बढ़ने की, आपको पता होना चाहिए। जी साथियों, आज बारह बजे से पहले कर लो, फीस बढ़ जाएगी नहीं आपकी। ओके, तो ये काम फटाफट से कर लीजिए। छह महीने बारह महीने का कोई भी एक प्लान ज्वाइन कर लीजिए। फ्री वाली क्लास में आपके लिए पढ़ाता हूं ही हिंदी भाषा और उसका विकास, एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, आपको यहाँ पर बहुत सी चीजें देखने को मिल जाएंगी प्यारे साथियों। जाइए फटाफट से प्लस क्लास ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। ऐप को डाउनलोड करो, गोल सेलेक्ट करो और उसके बाद में साथियों ये आपको देखने को मिल जाएगा। या फीस इतनी फीस लग रही है, आप छह महीने बारह महीने का कोई एक प्लान ज्वाइन कर लेना अपने हिसाब से, रिडीम कर लेना, debit card, EMI, UPI, wallet और नेट बैंकिंग से आपका पेमेंट हो जाएगा। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का सेम टू सेम है, आपको यहाँ पर कई एडिशनल बेनिफिट मिलेंगे, जैसे पर्सनल कोच वगैरह जो आप इस समय देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो आ जाओ साथियों फटाफट से। अनअकैडमी से प्लस क्लास पर आपको बहुत सारे बैचेज भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे मेरा और पूजा मैडम का जॉइंट बैच आया है ये वाला, तो आपको ये दिख रहा होगा साथियों यहाँ पर, ठीक है। तब तक स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जय हिंद जय भारत कहते रहो। Thank you guys, love you guys, मिलते हैं, तब तक स्वस्थ रहो, मस्त रहो। और सुनो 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 बड़े भाइयों, क्या है आपके लिए मंडे से उड़ान बैच आ रहा है। क्या रहा साथियों? उड़ान बैच आ रहा है। Thank you guys, love you all, bye.